नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी मलेशिया का मेडिकल चालू है, कंटिन्यू चालू है और जैसे आज भी मेडिकल हुआ, अभी ये मेडिकल और भी आगे होगा। हमारा जो पहला बैच है उसमें हम 50 लोगों को टारगेट कर रहे हैं और हमारा टारगेट है कि फोर्टीन्थ को जो हमारा दूसरा डेट है, तीसरा डेट है मेडिकल का, उस डेट पे जो लोग आएंगे ना, तो कुल मिलाकर उन सभी लोगों को हम पहले बैच में शामिल करेंगे। जैसे कि मैंने वीडियो के माध्यम से पहले इन्फॉर्म किया था कि पहले बैच के साथ में मैं खुद जाने वाला हूं, तो उन लोगों के साथ में मैं खुद जाने वाला हूं। सो दोस्तों, जो लोग भी पहले बैच में आने वाले हैं, जिन्होंने अभी तक मेडिकल नहीं किया, तो वो लोग फोर्टीन्थ को Mumbai आ सकते हैं। फोर्टीन्थ को सुबह 10 बजे उनको Mumbai पहुंचना होगा। 10 बजे Mumbai पहुंचेंगे तो उनका मेडिकल सेम डे कंप्लीट करके उनको फ्री कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको मलेशिया जाना है, जल्दी जाना है, तो ये एक अच्छी डेट है जहाँ पर आप आ सकते हैं, मेडिकल कर सकते हैं। और सपोज़ कीजिए कोई अगर फोर्टीन को नहीं आ सकता है, दूर है वो, तो वो अपने एरिया से मेडिकल करके पासपोर्ट कोरियर करके हमें भेज सकते हैं। हमें पासपोर्ट फोर्टीन से पहले रिसीव हो जाना चाहिए, क्योंकि हमारे पास जो भी पासपोर्ट्स फोर्टीन तक आ जाएंगे उन लोगों का सबमिशन, जो मीन्स उन लोगों का वीज़ा है, उन लोगों का वीज़ा सबका एक साथ आएगा। और क्लाइंट की तरफ से कंफर्मेशन है कि वीज़ा 40-45 डेज़ में भी आ सकता है। वैसे हम 2 मंथ्स का टाइम लेके चलते हैं, लेकिन इसमें 40 टू 45 डेज़ में भी वीज़ा आ सकता है। सो दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो लोग काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन मेडिकल ना होने की वजह से वो मिस प्लानिंग नहीं कर पाए और बीच में मेडिकल्स की डेट भी चेंज हुई थी। लेकिन अभी मेडिकल चालू हो गया है, कई लोगों का मेडिकल हो भी चुका है, उनकी रिपोर्ट भी आ गई है और अभी तक का रिकॉर्ड है एक सिंगल बंदा रिजेक्ट नहीं हुआ। जितने लोगों का मेडिकल हुआ उनमें से एक सिंगल बंदा रिजेक्ट नहीं हुआ। It means कि मेडिकल काफ़ी आसान है। जैसे कि गम का मेडिकल करते तो गम का मेडिकल में 10 में से 2-3 लोगों का रिजेक्शन कंपलसरी है, होता ही है, कुछ भी हो लेकिन उनका मेडिकल रिजेक्ट हो ही जाता है। बट ये मेडिकल में अभी तक अप्रॉक्सीमेटली मेरे सामने हमारे जो कैंडिडेट्स हैं और दूसरे कैंडिडेट मिला के लगभग अप्रॉक्सीमेटली 100 से ऊपर लोगों का मेडिकल Mumbai में हो चुका है और उन सभी लोगों में से अभी सिंगल रिजेक्शन नहीं आया। मीन्स अनफिट हुए थे, 2-3 लोग अनफिट हुए थे, लेकिन उनका कुछ और रीजन था, पहले से ही पता था उनको कि ये चीज़ है, तो वो अनफिट हुए हैं। 2-3 लोगों का रिफ्यूजल्स देखा मैंने, जिसमें वो हमारे कैंडिडेट नहीं है। हमारे कैंडिडेट जितने कैंडिडेट्स हैं उनको मैंने पहले से इंस्ट्रक्शन दिया था, एक बार चेकअप करवा लें, एक बार आपको कोई बीमारी है तो वो चीज़ क्लियर कर लें। बाकी हमारे जितने कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अप्लाई किया, एक सिंगल बंदे का रिफ्यूजल नहीं हुआ, रिजेक्ट अनफिट नहीं हुए, रिजेक्ट नहीं हुए मेडिकली। तो सिंपल सी बात है, कोई भी कैंडिडेट जो अपने आप को फिजिकल फिट मानता हो, मेडिकली फिट मानता हो, तो उसका मेडिकल क्लियर होने ही वाला है। अगर किसी को पास्ट में कोई डिसीज़ रही हो, जैसे खास तौर से टीबी, अगर आप बताओगे नहीं और फिर मेडिकल करोगे तो चांसेस है कि अनफिट आने के। अदरवाइज 90% कोई चांसेस नहीं, 95% कोई चांसेस नहीं है कि आपका मेडिकल अनफिट हो।
सो दोस्तों, ये अभी जो पास्ट में मेडिकल हुआ उनके बेस पे ही मैंने ये इन्फॉर्मेशन दी आपको। फोर्टीन को सोमवार है, चौदह मार्च को सोमवार को मुंबई मरीन लाइंस दस बजे पहुंचेंगे। आपका मेडिकल सेम टाइम हो जाएगा और उसकी रिपोर्ट हमारे पास नेक्स्ट डे या उससे अगले दिन आ जाएगी। मेडिकल की रिपोर्ट जनरली एक दिन में आती नहीं तो कभी-कभी दो दिन में आती है, क्योंकि जैसे जैसे मेडिकल्स होते हैं उसके हिसाब से मेडिकल की रिपोर्ट आती है। तो दोस्तों पॉइंट ये है कि अभी जितने लोगों का मेडिकल हुआ है और जो लोगों का मेडिकल होने वाला है, इन सभी लोगों का वीज़ा एक साथ आएगा। पचास लोग एक साथ फ्लाई करेंगे मई में और उनके साथ में मैं खुद फ्लाई करूंगा। और अगर कोई फोर्टीन के बाद में मेडिकल भेजता है ना या मेडिकल करवाने के लिए आते हैं तो उनका फ्लाई फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ के बाद होगा पहले बैच के। सो दोस्तों, जो लोग भी जल्दी जाना चाहते हैं वो हमारी टीम को कांटेक्ट करें और मेडिकल करने के लिए आएँ। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।